अफिशल वेब साइट पे हम दुबारा आ चुके हैं और हमने लास्ट ये गाइड से शुरू किया था और इस गाइड में हमने ये कोर कंपोनेंट वर्सेज नेटिव कंपोनेंट तक हमने चीज कवर कर ली दी अच्छा यहां इस स्क्रीन पे हमने पूरा लॉग इन बना लिय जो है सौय है अवेलिबिलिटी जो है कि मतलब जो जितने भी क conserve यह रिक्ट करेंगे हैं रियक्ट की जो अपने कंपोनेंट संपरेंट सोते हम जेंग famंभी दूसरा रियंक नatव भेन से ढु़ाशे साव्शे हैं है त जो ने यह दना प्रर्सेजर बेर एक native में उसके लावा core component जो है यानि native component में तीन जगाओं से आपको component मिलेंगे एक तो core है एक जो community component जो native directory है और your native component आप खुद भी directory पर अप्लोड कर सकते हैं कुछ बना के और खुद भी अपने पास आप बना सकते हैं तो ये balloon मना के उन्होंने इस पर demonstrate किया है कि इस तरह करक आपके availability होगी आपको component की अच्छा उसके बाद यह react के fundamentals discuss कर रहा है हमने react detail में पढ़ दी है तो हमें यह पार्ट देखने की जरूरत नहीं है handling text input यह वही चीज है जो last हमने किया था यहाँ पर इसने दुबारा से यह करके बताया है कि यहाँ पर इसने के example बनाई भी है कि आ समझता है अचा वैल तो इन्होंने इस पर actually किया वा किया है अगर आप यहाँ पर गौर से देखेंगे तो एक अदद व्यू है उसमें एक text input है ठीक है और इस text input के उपर एक लगाव है style इसकी height 40 pixel placeholder लगाव है इसमें कुछ ने कुछ प्लेसोल्डर का color black आ रहा है जो कि मैं मैंने change नहीं किया इसलिए black ही हो on change text जब भी इस पर text change होगा तो इसमें set state करके इस तरह से इन्होंने state set करवाया है default value text रखिए जो के जाहर है empty string होगा शुरू में ठीक है तो यह default value empty string यहाँ पर दिख रही है अच्छा उसके लाबा नीचे एक text view बनाया है उस text view में इन्हो डिस्प्ले की यह चीज वह conditional है और वह condition क्या लगाई भी है कि text dot split करके अगर split एक JavaScript की command है जिसे हम text को split कर सकते हैं ठीक है space जहाँ जहां पर वहाँ वाँ से split करें और यह कह रहा है कि dot map चलाएं और जितने भी word है ठीक है dot map चलाके उसके against pizza return करें तो मिसाल के तौर पर अगर मैं दो word लिखूंगा chicken space ABC तो दो pizza आगया space XYZ तो तीन pizza आगया ठीक है तो कुछ इस तरह की condition लगाई गी है कि वह क्या कर देगा pizza language में convert कर देगा मिसाल के दौर पर किसी ने लिखा कि I am good guy तो यह पीजा की language में convert होगी है सही है तो इसने एक यह example बना कर दिखाईए कि text का input लेना कैसे है हमने last class में यह कर लिया था लेकिन document में यह यहाँ पर demonstrated है और display जो होगा text वो conditional भी हो सकता है और plain text भी हो सकता है यह यहाँ पर discuss scroll view को कैसे use करना है scroll view is a generic scrolling container that can contain multiple components and views the scrollable item can be heterogeneous and you can scroll both vertically and horizontally ठीक है जो आईम सुगे इसके अंदरो हेट्रोजीनीयआस सकते हैं हेट्रोजीनीयस का मैतलब बता सकता है कोई इक होता ह Sens unnatural hair homogeneous आई हो सकते हैं इक जैसे कि भाइ एक को जैसे scroll view है अब इसमें स्क्रॉल वो एक लिस्ट हो सकती है, लेकिन यह कह रहा है है हेट्रो जीनियस भी हो सकते हैं, जरूरी नहीं है कि उसमें हो सकते हैं कुछ image हो, फिर कुछ paragraph हो, फिर कुछ input boxes हो, ऐसे करके भी scrollable view में चीज़ है, सजा सकते हैं. You can scroll both vertically horizontally, अगर आपको ऐसे vertical scroll लगाना है, तो भी हो सकता है, और horizontal यहाँ पर show नहीं किया वा, लेकिन horizontally भी वो scroll हो सकता है. अच्छा, यहाँ पर पोर्ड पर देख लेते हैं क्या किया वे इन्होंने, एक अधर scroll view बनाया हो है, उसमें एक text है, फिर एक image है, फिर एक text है, तो यह heterogeneous scroll items जो है न सारे, यहाँ पर लगा के बताया हो है, ठीक है, और जो logo इसने source के तोर पर define किया है, वो logo इस तरहा से हैं य direct, उसको string URL दे दिया होता, तो यह उसको proper तरीका है, जो document में बताया जा रहा है, अच्छा भई, कुछ मजीद बात हो रही है, scroll view के बारे में, scroll view can be configured to allow paging through views using the swiping gesture, ठीक है, scroll जो चलेगा इसके उपर, वो swipe gesture से चलेगा, computer में तो हम इसको mouse, यह two finger scroll से भी चला रहे होते हैं, यह sometime mouse के wheel से भी हम चला रहे होते हैं, लेकिन यह phone में actually जो मेरे end user के पास पहुचेगा, वो swipe gesture से यह चल रहा होगा, by using the paging enabled property, यह क्या इसने बोल दिया, the configured to allow paging through views, using android pager component, यह जो इसने बात बोली है, यह मुझे समझ मे pager नहीं आगी है, यह pager component क्या चीज़ होते हैं, मैं क्या करूँगा, pager view लिखके देना, images सर्च करूँगा, कि pager view असल में कैसा दिखता है, पर नीचे तो स्क्रॉल हो रहा है, सीधा सीधा, horizontal scroll कैसा होगा, horizontal scroll can be configured to allow paging, मिसाल के तोर पर facebook में, जब facebook का जो आप main screen खोल के रखी वी होती है, आपने, people you may know आ रहा होता है, जो horizontally scrollable होता है, बट वो horizontally na smooth scroll नहीं होता, वो एक-एक box करके scroll होता है, इसा नहीं होता है, जहां रोकूंगा महा रोक जाएगा, वो kind of ऐसा होता है, एक-एक box करके scroll होता है, एक दफा उसको जब मैं swipe करता है, तो एक-एक box scroll होता है, अगर मैं आपको दिखा सकूँ, अच्छा मुझे वो नहीं नाम पता, अटा मे आपको मुझें आपकेखोंग, एक पता है नहीं मैं अफेस बू önce में यह वाला काम नहीं किया, पेज bbles एक नहीं किया होता है, इन नहीं नहीं बून है Nyon've ३ुछ स्क्रॉल रख़ा होई है, अब ही मैं और किसी एप में देखता हूँ कि और कौन सी एप हो सकती है इसी जिसमें ये चीज होगी एरबीन भी खोल रहा होगी मैं इसमें देखता हूँ चाहदी मिला दो मैं एरबीन भी में भी ऐसा कुछ नहीं है चुछ भी ये जिवादीन भी में भी मैं और किसी खाहदी एवादीन भी मिला है मुझे वो वाली चीज दिख रही है सब जगह लेकिन वो वाला नहीं दिख रहा है जो इन्हों नहीं आप बताया है इन्होंने सबने ना स्मूथ स्क्रॉल लगाया है मैं दिखाता हूं इस्क्रीन शेयर करके अपनी मॉबाइल ली इसके मैं होंपर यहां पे देखो यह एक स्क्रॉलेबल बार आपर फिर गर को दर्मियान में की कोशिश करता हूं तो या तो यह ऐसी हो जाता तो या तो या यह दर्म्यान में नहीं रुपता तो यह उस तरह की चीज की बात कर रहा है कि आप एक स्क्रॉल व्यू को horizontally अगर आपने लगाया वह तो ऐसा smooth भी लगा सकते हैं जैसा canva पे और मेरा cursor का गायब हो गया और उसको horizontally इस तरह से भी कर सकते हैं जो पेजर भी बना सकते हैं अब उसको वेल अच्छा जी इन आई यूए स्क्रॉल व्यू विटा सिंगल आइटम कैन भी यूजर तो इलाओ यूजर तो जूम दे कॉंटेंट सैट अप दब मैक्सिमम जूम स्केल और मिनिमम जूम स्केल अगर मिसाल के दौर पे कोई स्क्रॉल व्यू है आपका और आप चाहते हैं कि यूजर अगर पिंच करें तो वह बड़ा भी हो आपको पता है मोबाइल आप में कुछ जगाहों पर ऐसा होता है फोटो वगरह जहां पर दिखा रहे होते हैं तो वह पिंच करने से वह वह स्क हम पिंच करता हूं अभी तो यह पूरी स्क्रीन मेरी जूम हो रही है जो कि Google Chrome का विल्टन फीचर है यह Google Chrome का फीचर है लेकिन अगर इस स्क्रॉल की उपर अगर मेरे पास यह लगावा होता न जूम लेवल तो इसको पिंच करने से इतना पार्ट सर जूम होता ठीक है अभी इस पेज में कोई ऐसी चीज नहीं है जिसमें यह लगा हो अचा तो यह छोटी-छोटी कुछ बाते हैं जो इसने इसके बारे में की अब list view के बारे में कुछ यह बात कर रहा है React Native provides a suit of component for presenting list of data generally you will use either flat list or section list अब यह दो तरह की list है जिसका यह जिकर कर रहा है एक flat list है और एक section list है flat list component display a scrolling list of changing but similarly structured data flat list में एक जैसे item होगे उसका अंदर का data change हो सकता है या वो list में से बीच में कोई चीज गायब हो सकती है या आ सकती है लेकिन वो एक जैसा data होगा structure flat list work well for long list of data for example आप जब किसी का नाम लिख के सरच करते है whatsapp पे तो वो जो list खुलती है कि यह जब आप inbox में जाते है अपने inbox में नहीं जो main screen है whatsapp की जहां पर user की तमाम user के list आ रही होती है तो वहाँ पर kind of flat list बनी भी होती है long list होती है क्योंकि आपने पिछले जितने भी 200-500 लोगों से बातचीत किये वो सब लोगों की नाम आ रहे होते हैं वाबे जितने भी group join है उन सब का नाम आ रहा होते है तो वह flat list है और यह long data के लिए इनोंने बताया कि यह अच्छा गाम करते है अच्छा where the number of item might change over time अच्छा number of item might change over time का मतलब है कि जब आप scroll करेंगे तो जाहर है नीचे bottom पर पहुंशेंगे तो infinite scroll की वज़े से मजीद data आ जाएगा फिर और करेंगे तो मजीद data आ जाएगा तो यह वाला किया रहे है unlike the more generic scroll view एक होता है more generic जो चीज है कि किसी भी चीज को उसमें लगा दो वह है scroll view but flat list जो है वह specifically इस काम के लिए बनाया गया है कि ऐसी list हो जब इसको scroll करें तो नीचे मजीद data आ रहा हो या बीच में से किसी एक को delete करूँ तो बीच में से वह गाया है बोज़े इसके लिए बनाया गया अच्छा the flat list only render elements that are currently shown on the screen not all the elements at once अब इसकी अच्छी बात यह है flat list की कि एक वक्त में जब यह क्योंके ऐसा component iOS में भी मौझू दे और Android में भी मौझू दे हम जब infinite scroll discuss करने थे तो हमने क्या दिखा था कि ultimate इसका क्या scene होगा ultimate scene ही होगा कि जितनी screen पे दिख रही है list उतना ही हो जब मैं scroll down करो तो नीचे कुछ data आगे लगे ना तो उतना ही उपर उडा भी देओ यही हमने discuss किया था और जब मैं वापिस scroll back करो तो उपर वाला data server से उपर आके लगजा और नीचे वाला उडा देओ ताकि मैं अगर मैं यह काम नहीं करूंगा तो मैं जब उसको scroll करता जाओंगा तो क्या होगा उपर वाली list मेमरी में भरती जाएगी प्रती जाएगी और एक क्वाइंट पर आके मेरा रेम ओवर्फ्लो कर जाएगा और एप क्रैश हो जाएगी तो इन्हों नहीं क्या किया हो है उसका पक्का जोगाड किया है कि जब आप स्क्रॉल करेंगे किसी भी चीज को तो स्क्रीन पर वो उतना ही आइटम दिखाएगा या उतना ही रेंडर करेगा ग्राफिक पर जितना उसको स्क्रीन पर दिखाना है जब आप स्क्रॉल करते जाएगे उपर वल आइटम मेमरी से हटता चला जाएगा और जब आप स्क्रॉल बैक करेंगे तो नीचे वल आइटम मेमरी से हटता चला जाएगा अब उसको कैसे मै अब यहां पर यह कुछ इस तरह असने बात बताई है कि इसको दो चाहिए होता इस फ्लैट लेस्ट में एक डेटा है और एक रेंडर आइटम है । रेंडर आइटम के अंदर इसने एक आइटम दिया है function के जरी है कि रेंडर आइटम में जो भी आइटम मिला है उसके लिए पूरा एक element बना के इसने return किया तो flat list runs like map, सही है, समझ लो कि जब मैं flat list को जो data दूँगा ये वाला, ये उतनी बार ये चलेगा और हर दफ़ा जब चलेगा तो ये रेंडर आइटम का function execute करके पता लगाएगा कि इस वक्त मुझे क्या चाहिए, ठीक है, तो ये मेरे पास एक data source था, एक array था, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आर्ट, नो, दस, इसमें 10 item थे, तो ये flat list जब पहली बार जब आना चाहिए, वो यहाँ पर मिलेगा, ये item में मुझे, उस source में से पहला item मुझे बिल जाएगा, पहली दफा में, अब इस item का मैंने क्या करना है, इस item से मैंने component बनाकर return किया, text का component, तो ये text का component display हो जाएगा, किसी point पर मैं इसको input box भी बनाकर return कर सकता हूँ, मैं कहूंग तो जितनी जफा ये चलेगा, उतनी जफा वो रेंडर होते जाएंगे, जैसे जैसे आप आगे करते जाएंगे, ये अपने हिसाब से उसको चलाएगा, जैसे इसका दिल करेगा, तो as a result आपके बास ही है, scroll view के अंदर, scroll view जो नहीं है, ये असल मैं flat list scrollable item है, तो मैं इसमें क क्या है, scrollable चीज है, अगर मैं flat list की जो height है, उसको कम कर दूँगा, तो वो कम हो जाएगा, लेकिन उतना part scrollable रहेगा, ये विसाल के दौरपे अभी flat list को मैंने कोई height नहीं दी तो ये पूरा, पूरी height ले रहे है, अगर मैं इसकी height कर दूँँ कि top का 30% आपने लेना है, तो वो top का 30% scrollable रहेगा, उसके नीचे आप कुछ और लगा दें बले, वो मसला है नहीं, अच्छा जी, if you want to render a set of data broken into logical section, may be the section header similar to क्या है, ये similar to a UI view table on iOS, और section list in Android, तो ये कुछ इस तरह से भी हो सकता है, तो ये कुछ इस तरह से भी हो सकता है, अब इस चीज को achieve कैसे किया है, इनोंने या डी लिखा है, या जे लिखा है, और फिर जे वाले item लिखे हैं सारे, इस चीज को achieve इनोंने इस तरह किया है, कि section के अंदर अब जो array दिया है, उसमें एक title है, और उस title के साथ अलग array है है, ठीक, अब तो ये कोई built-in function नहीं है, ये totally इसने कैसे achieve किया है, ये render item क function को इसने जो है, वो बनाया है, कि भाई, रेंडर item का function, जब चलेगा तो उसको एक item मिलेगा, वो text बना करेगा, simple-simple, render item, section header, अब section header कब चलेगा, section के नाम से इसको जो भी चीज यहा पर मिली भी है, यनि sections करके अब इसने, अब data करकी नहीं दिया, अब sections करकी दिया, इसने ये भी note करने वली चीज है, तो जब section इसको मिलेगा, तो section यहा पर display कर देगा, ठीक है, की extractor अब करके अब इसको देख लेना, चला के, सीधी सीधी सी example लग रही है, वैसा तो मुझे, लेकिन चला के देख लेना, कि ये कैसे चला रहे है इसको, ठीक है, अब ये list वाली जो चोटी-चोटी tricks है, इस तरह की बहुत सारी tricks है, जो आपको करने की जुरूरत पढ़ सकती है, तो जाहर हो, तो जब आप बनाएंगे, उसके requirement क्या है, और उसके हिसाब से ये सारा कुछ चल रहा होगा, वैल, point ये है, कि इसके अंदर sections को अलग-अलग किया, जा सकता है, passport layer वगरा की बी कुछ चीज है, जो हम ना ये publish वाले document में इसको हम ज्यादा बहतर तरीख से लेगेंगे, अच्छा, platform is specific code, क्योंकि हमारे पाद दो platform है, जाहर है, हर चीज दोनों platform पे exist नहीं कर सकती, सही है, बहुत सारी चीज हैं तो common है, लेकिन कुछ चीज हैं जो सिर्फ iOS में होती है, ठीक है, तो when building across platform app, you will want to reuse as much as code as possible, scenario may arise where it may take sense, it makes sense for the code to be different, for example, you may want to implement a separate visual component for Android and iOS, अब मिसाल के तर पे एक list है, आप चाहते हैं, आप चाहते हैं, iOS में ये different तरह से नदर है, और Android में ये different तरह से नदर है, ठीक है, या आप चाहते हैं, या कोई ऐसा component है, मिसाल के पर लिस्ट बनाते हैं, कोई ऐसा component है, जो होता ही सिर्फ iOS में, Android में नहीं होता है, ठीक है, तो वो native component में लिखा होगा, कि ये सिर्फ iOS चेक, Android हो गई नहीं, तो अब उसको आप क्या करेंगे, conditional करेंगे, ठीक है, React Native provides two ways to organize your code, separately, by platform, using the platform module, और using the platform specific extension, सही है, दो तरीखे हैं, सबसे पहला तरीका ही है, platform module, क्या कहरा है इसके बारे में, कि certain component may have properties that work only on one platform only, all these props are innovated with add the red platform, and have the similar badge next to them on website, सही है, जब आप उसको render करेंगे, website पर तो वहाँ पर भी badge बनाव भी आ रहा होगा, अच्छा जी, platform module के बारे में कहरा है, कि React Native provide a module that detect the platform in which the app is running, ठीक है, इसके अंद एसे platform करके, चीज मिले गी आपको, React Native के अंदर से, of course ये module कहता है इसको, जो export और import होने वाली चीज है, actually that is called module, तो ये module आप import करेंगे, React Native के अंदर से, और इस platform पे dot लगा के आप OS करेंगे ना जब, तो आपको ये iOS और Android बता रहा होगा, तो ये कह रहा है कि ये तरीका आप लगा के किसी भी चीज को conditional बना सकते हैं, कि iOS हो तभी ये दिखाओ, otherwise ना दिखाओ, लेकिन इसने ये भी बात जिकर किया साथ में, कि ये आपने तरीका सिर्फ उस सूरत में करना है, जब बहुत छोटी सी कोई चीज हो, ठीक है, ये नही करना है कि पूरा का पूरा पेज इसके उपर अपने कर दिया, ये काम नहीं करना, ठीक है, तो इसने यहां पर कुछ स्टाइल शीट में हाइट को चेंज किया है, इसने का भाई iOS अगरो तो हाइट 200, otherwise 100, इस तरह की कोई चीज है, या कोई आइकन दिखाना है, या मिसाल के आइकने चीज़ per », कि अप या तो इससारी आप का लिंक दिखाना है, इनदर में यूस नखेंगे अगर अगर लैका तो यह छोटी चीजों के लिए इनोंने बना है तो क्या किया रही है कि platform.os will be ios when running on ios और android when running on android ठीक है यह spelling case sensitive आसलिए इनोंने यह mention कर दिये there is also platform.select method available that gives an object where keys can be one of ios android native or default returns the most fitting value for the platform you currently running on यहीं चार चीज़े बतायागा कि आप चार में से किस पे चल दो है कि native ios पे native android यह सिर्फ native है यह default है ठीक है तो अब यह चार में क्या difference है यह हमें उसके यह platform का module है इसके documentation होगी कोई न कोई वहां पर जा कि हमें most probably है देखना होगा कि ios और सिर्फ native का क्या मतलब है सिर्फ native का मतलब क्या यह है कि मैं उसको expo पे चल आ रहा होगा क्या यह मतलब है ठीक है default का क्या मतलब है by default क्या होता है when okay that is if you are running on a phone ios and android key will take preference if those are not specified native key will be used and then the default key अचा कह रहा है कि अगर उसको यह पता लगाने में मुश्किल होगी कि phone का platform कौन सा है लिगन उसको यह पता चल जाएगा कि phone नहीं है तो नेटिव देदेगा और otherwise बिल्कुली उसको ना पता चले अगर फोन भी नहीं पता चले कुछ भी नहीं तो वह डिफॉल्ट देदेगा okay अचा यहां पर इसने कुछ यहां पर जो है ना कुछ इसने style sheet के अंदर यह platform select का जो option है ना वो यहां पर करके दिखाया कि अगर आप किसी style किसी चीज पर style लगा रहे है अचा यह वाला तरीका हम देख चुक है पहले डिसकवर कर चुक है कि वह style नीचे अलग सही लगा देता है जावास्क्रिप्ट के जरीए और यह style sheet करके react native में उससे ही apply कर रहा होता है तो उसमें इसने क्या किया इसने क्या है कि flex one और फिर flex one के बाद जो भी चीज़े थी वो लगाने के बाद के बाद के बाद हाई इतनी है विरत इतनी है जो भी इतना है फिर उसके बाद इसने बोला कि तो चाहे web हो या पता ना लग रहा हो कुछ भी हो तो अब यह default वाले color तो तीन अलग-अलग background colors है जो तीन अलग-अलग मुक्तलिफ मौकों पर नजर आ रहे होंगे अच्छा इस्टिल यह वाली बात वही है कि जहां पर बहुत चोटा सा change हो यह उसी के लिए अभी module वाली बात आगया आगया यह भी अच्छा this will result having the flex one on all platform और red blue green तीन अलग-अलग platform पर जोगा वह तीन अलग-अलग platform पर दिखे रहा है ठीक है platform.select करके इन्होंने कुछ ऐसे अलग से भी बनाया है कि बिल्कुली अलग component अगर आपने बना दिये तो ऐसे करके भी कर सकते हैं ठीक है component equal to platform.select और native हो तो अलग component है और default हो तो अलग component है और यह component को फिर नीचे आपने render इस तरह करके करना है तो पूरा का पूरा component भी अलग हो सकता है अच्छा file extension अभी तक इसने जिकर नहीं किया वह वाला जो दूसरा तरीका जो है अच्छा वेल एंड्रोइड का वर्जन कौन सा ये भी detect कर सकते हैं आपके platform.version लिखेंगे तो आपको वो वर्जन मिल जाएगा कि कौन सा वल है अच्छा ये वर्जन जो मिलेगा आपको वो असल में ये API level वला वर्जन मिलेगा ठीक है ये भी जहन में रखना है तो एक तो होते हैं Android 11 Android 10 अब 25 तो ही नहीं Android का कोई वर्जन अभी तक 11 12 तक आया है API level किया है ठीक है ये देखो यहाँ पर लिखा हुआ रहा है तो API level 25 का मतलब है Android 7.1 ठीक है API level 26 और अभी React Native 31 को support कर रहा है तो 31 का मतलब है Android 12 ठीक है 33 को support अभी तक इसने नहीं किया शायद 13 को support नहीं किया या maybe 13 जाहर है जो चीज 12 के लिए बनी है वो 13 पर चली जाएगी Legacy तो रखते है ना operating system में तो बारहाल इसने जो Hello World बनाया उसमें काया कि API level 31 का में SDK और devices सब इसकी चाहिए ठीक है तो आमने यह देख लिया कि वर्जन का चक्कर किया है अच्छा detecting iOS का वर्जन iOS का वर्जन जो वही वाला है जो लिखा बहुता है अभी जो iOS का वर्जन है वो 15 चल रहा है वालबन एक मिनट देख लेता हूं अभी कौन से चलता है एक मिनट ना iOS विकी पीडिया लिखोंगा दो आजेगा 15 तो लास्ट आया था मुझे याद है 16 का मुझे याद नहीं हो सकता है 16 आगयो अभी क्या हो गया इंटरनेट बंद हो गया इंटरनेट बंद हो गया विकी पीडिया दावन चल रहा है 16 चल रहा है 16 चल रहा है 16 चल रहा है इसमें मैं लिखोंगा 16 चल रहा है तो 16 चल रहा है इसमार राइट नो पता नहीं मैंने अपडेट किया है नहीं किया वह असल पर खुद ही हो जाता है अचल रहा है थिक जी तो यॅएफ का वर्जन है यह नाइन्ट तो आम तो पर जो यॅइफ की बन ती यह उसपराने वर्जन को अन्हां सुपट नहीं देते चोटे डिवेलापर जो होते हैं जब यह 16 वगर आया है तो most probably अब जो नए वाली apps है उसमें वो 9 तक support नी दे रहे हैं तो 12 तक की support है उससे पीछे वालों भी नहीं है अच्छा आप चाहें तो बिल्कुल पीछे तक के भी वर्जन को support दे सकते हैं लेकिन उसमें problem क्या होगा उसमें problem यह होगा कि जो नए version में जो component इंट्रोड्यूस करवाए गया है वो component पुराने वर्जन में नजर इनी आएंगे या error कर देंगे कुछ ने कुछ मसला हो जाएगा तो यह problem होती है कि जितने भी नए components हैं जैसे कि अभी इसमें विजट वगरा इंट्रोड्यूस किया है और ने फिर इसी तरीगे से जो keyboard में अगर कोई नई चीज आई है जो पहले नहीं थी तो वो सारी चीज़ें जो फिर उस पुराने वाले में काम नहीं करेंगे ठीक है वो सिर्फ नए वाले में काम करेंगे तो आम तोर पे जो एप बनती है उसमें तो latest वाले कोई करता है support और अगर पुराने में एक या द तो भाराल वह भी आपने बताना होता है कि आप अपने डिवाइस को अपने एप को कौन से वर्जन तक की डिवाइस के लिए लिमिट करना है वह X-Code में और Android नेटिव डिरेक्टरी में उसमें भी ये मैंशन वह भाप होता है कि ये वाला जो हम लाइबरेरी आपको दे रहे हैं ये कितने मिनिमम अप्याइए लैवल पे चलेगा उससे नीचे पर यह नहीं चलेगा उसमें भी मैंशन होता है तो इन दोनों चीजों का ख्याल रखना होत है कि मैंने जो ओवराल एप का जो मिनिमम अप्याइए लैवल बताया है वो और जो मैं नेटिव लाइबरेटी इस्तमाल कर रहा हूं वो उसका जो अप्याइए लैवल है वो आपस में ऐसा ना हो जाए कि कहीं मैंने पुराने वरजन तक सपोर्ट दी लेकिन मैंने कोई ची प्लैटफॉर्म स्पेसिफिक एक्स्टेंशन भी देख लो कि कोई भी आपने बटन बनाया है अगर कोई कंपोनेंट कोई भी बनाया है तो उसमें .js से पहले आप IOS.js लिखेंगे और Android.js लिखेंगे दो फाइले बनाये तो एक बटन आप बनायेंगे Android के लिए एक बटन इंपोर्ट करते वह आपने कुछ भी नहीं बताया है इंपोर्ट करते वह आटोमेटिकली इसमें से जो भी प्लैटफॉर्म होगा उसको इंपोर्ट करेगा और उसको चला देगे यह उस चीज के लिए यह पूरा का पूरा पूरा पेज डिफरेंट हो अगर या पूरी को पूरा अलग-अलग बनावा होता है एप.js अलग-अलग होता है हम शुरू महीं इंडेक्स से ही उसको सेपरेट कर लेता है तो इंडेक्स सेम होता है वाकि एप.js दोनों का अलग-अलग हो सकता है ठीक है लेकिन इस यह रेयर केसिस में होता है रेयर केसिस का मतलग यह है कि इसमें एफर्ट ज्यादा पूट करने ही बनती है तो इसको करने का सिर्फ एक ही रीजन हो सकता है कि आपके बास में सिर्फ जावा इसक्रिप कर डेवाइलपर है अगर आपके बास नेटिव और अंडुरॉइट का दो डेवाइलपर अगर रख सकते हैं तो यह वाली अप्रो में चल रही है तो वो बजाए उसके अपना iOS और Android लिखने के आप नेटिव करके भी लिख सकते हैं यह भी एक option है चली next हमारे पास है more resources अब यहां तक तो इसने guide में सिखा दिया basics सिखा दी यहां तक उसके बाद मजीद आगे अब क्या करना है आगे क्या करना है यह वो बत development और production version कैसे अलग अलग रखा जाएगा GitHub में कैसे push किया जाएगा अगर नया component बनाने तो क्या components का folder बना के करें यह कैसे करें ठीक है routing कर रहे है तो फोल्डर को manage कैसे करें तो यह सारी चीज़ें developer workflow में शामिल होती है जो के sometime जो SDK होता है जिनका framework होता है वो खुद बताते है जैसे next.js के अंदर आब वो खुद बताते है कि component का folder ऐसी होना चाहिए routing वो आटो किरता है क्योंकि उसकी वज़ा से जैसे react है react में ऐसा कुछ भी नहीं है वो कहते है जैसे मर्जी folder बना दो बस routing में उसका नाम बता देना च्छे तो developer workflow जो हो अलग-अलग हो सकता है different developers का ठी shipping to app store कि अब यह जो एप बन गई है इसको app store पर कैसे करना ठीक है security वगरा और internationalization internationalization जो है वो क्या होता है कि भाई मेरी जो एप है वो English में लेकिन मैं चाहता हूं कि उसमें उर्दू लेंगविज भी लेंगविज भी लेंगविज भी आजए या दुनिया की में 200 languages की support देना चाहर हो तो इसको हम कहते है internationalization कुछ मुल्क में कुछ अलग-अलग मुल्कों के अलग-अलग कानून होते है कि अगर mobile तो ऐसी होनी चाहिए तो इस तरह की चीज़े जिचनी भी है जो country to country vary करती है उसको internationalization कहते है ठीक है कि अगर फ्रांस में कोई बंदा क्या हुआ हुआ है फ्रांस में अगर कोई बंदा मेरी अब इंस्टॉल करता है तो वो फ्रांस की जो रूल रेगुलेशन के उसको compliance करके वो अच्छा security and more अच्छा ये आगे अभी इन्होंने क्या-क्या बताया हुए अपने documentation में यह तो आपने कहीं और सा सीखना है यहां पर डिसकस नहीं हु तो अधर एंड थोड़ी सी शायद इसने बात की है workflow की उपर क्यों workflow कैसे चलेगा अच्छा setup environment डेस के बाद obviously क्योंकि हम hello world की तरफ बढ़ रहे है कि hello world कैसे बनेगा setup your development workflow एक इन्होंने कोई basic से शायद रूल बताया है कि workflow कैसा होना चाहिए वह बात है design and layout your app अब हमने basic तो login की screen माला लिए लेकिन design actual में कैसे करना है उसको layout होगा आपकी app कोई नो कोई किया उपर navigation बार है या नीचे navigation बार है या कहां पर navigation बार होगा कहां body होगी किस चीज को कैसे रखना है ठीक है डीबग कैसे करना है डीबग का मतलब है कोई अगर error राजे ठीक है बग का मतलब एर्रों से बग का मतलब है यह कि पता है किसी दो जो पहला computer error वो एक actual bug की वजा से क्वाए वो क्योंकि बड़े बड़े computer होते थे बड़े बड़े circuits होते थे तो उसके के नजर कोई जो कोई बग कीड़े को कहते है तो कोई कीड़ा जाके तही circuit में जाके चपक के मर गिया गा तो उसकी वज़ा से वो circuit malfunction कर रहा था तो इस वज़ा से computer में आने वाले जितने भी errors होते है उनको बग कहते है अच्छा और उस error को तलाश करना और रिजॉल्व करने जो process है उसको हम कहते है debug को निकाल ले का process तो debug your app का मतलब है कि कोई app में error आजा है तो उसको ढूंडना कैसे है और उसको resolve कैसे करना है तो उसकी कुछ techniques debugging tools भी कहते है या debugging approach कह सकते हैं अब इसको make your app cross platform अच्छा cross platform तो by default यह है लेकिन शायद कुछ detail में बात हो रही है यहाप है get involved in react native community कुछ communities इन्होंने बनाई भी है जो के कहां पर है staying up to date community कहां पर है इसकी भाई यह रख community zero discord server है एक अधर दिन का और एक और discord server है दो है तीन चार चार discord server है एक श्लैक है तीन discord है ठीक है इन groups में आप शामिल हो जाए medium पे कुछ article लिखते हैं यह dev to community करके कोई team के website है और इन सब में connect हो जाए अब ताकि जो भी दूसरे लोग react native पर development कर रहे हैं उनसे आपको चीजें सीखने को मिलती रहे हैं अच्छा जी अब हम आ जाते हैं हमारे पास setting up environment क्योंपर ना